हुश्गवार मौसम में अक्सर हम युनिवस्टी की वापसी पर अपने वैन अंकल से रिक्वेस्ट करके लाउड बॉइज में म्यूजिक लगवा लिया करते थे यूही एक दिन हम अपने घर के जाने प्रवाना थे कोब मौसम से महजूज हो रहे थे म्यूजिक सुन रहे थे अंकल भी फूल स्पीट में वैन को चला रहे थे केते में हमें ट्राफिक जैम मिला हमारी वैन रुग गई जब हमारी वैन रुगी तो हमने देखा कि हमारे दाई सिम्त में दो लड़के जो के यूनिफॉर्म से कॉलिज के मालूम होते हैं घर के जाने प्रवाना है उन में से एक लड़का तो इंतहाई शरीव था जो के सामने देखकर ही चल रहा था जब के दूसरा लड़का जो के हमारी वैन से तक्रीबन दो फीट की दूरी पर मौजूद था मुसलसल हमारी वैन के लड़कियों को देखकर कमेंट सबास कर रहा था वो इस बात से पिलकुल नाशना था कि उसके सामने से कोई गाड़ी या कोई बंदा आ रहा है कि उसके इडगर्ट क्या महौल है उसकी पूरी की पूरी तवज़ा हमारी तरफ थी कि अचानक वो किसी के गले लग गया कि उसका किसी के गले लगना था कि हमारी वैन पूरी की पूरी कहकों से गूंज उठी तो मनजर ये था कि वो किसी के नहीं बलकि वो किसी घदे के गले लग गया था उसको मानू ही नहीं था कि उसके सामने से एक घदा गाड़ी आ रही थी और वो इतना गुम होके चल रहा था कि उसकी टकर एक घदे से हो गई वो इसके दर शुर्मिंदा हो गया और अपनी हरकत पर उसी वक्त नादिम हो गया